हेलो फ्रेंड तो कैसे हो आप लोग उमीद करते हैं अच्छे होंगे जहां भी होंगे जैसे भी होंगे अच्छे होंगे तो आप सभी को नियू येर की बहुत बहुत बदाई कि हैपी न्यू यह आज आप लोगों को ले करके चलते एक छोटा सा पार्क में जो पतियाला में ही है था परिय अन्वर्सिटी के ज़स्ट सेड में और यह पार्क है आपको बेसिकली नवा रोड और वुपिंद्रा रोड के कॉर्णर पे तो आप यहां पर जा सकते हैं यह प यह पार्क देख सकते हैं कि जीफ मिनेश्टर पंजाब अमरिंदर सिंह द्वारा इन्नोग्रेटेट किया गया था 6 परवरी 2004 में तू आइए चलते हैं इसी पार्क में और आपको दिखाते हैं कैसा है कि बढ contrôle हैं इसे तो आपको हैं आपको दो ऴातों आपको आपको देखाते हैं आपको पार्क में डले को देखेए घ्लोंग्वाभ यह इसा जड़ता हैं Damn यह चोटा सा पार्क है और यहां पर बैठने के लिए काफी अच्छा है जैसे के लिए पार्क में आप आ सकते हैं अपने बच्चों के साथ जो चोटे बच्चे हो उनके प्ले के लिए काफी बैवस्ता किया हुआ है यहां पर देख सकते हैं आपको एक एक करके यहां पर में है वो पिंद्रा रोड पे तो आप जब भी चाहें बच्छों को विकेंड पर यहाँ पे ला सकते हो दो तिन गंटे यहाँ पे इसमेंड कर सकते हो बच्छे अपर नजय करेंगे ले करेंगे आप यह देख सकते हो यहाँ पर क्लाइम्बिंग के लिए दिया हुआ है अगं पर पर बच्चों का खिलने का विवस्ता किया गया है जो श्लाइडिंग बेसिकली छोटे बच्चे अजयरा उप प्ले कर सकते हैं स्लाइडिंग के बगल में ही यहाप देख सकते हैं कि जूला लगा हुआ है यहां भी बच्चे एंज्वाइ करेंगे आप हर जगह पर बैठने के लिए बेवस्ता किया हुगा है आगे कुछ नहीं हुए अक्टिविटी एड किया गया है चलिए आपको दिखाते हैं वहां पर क्या है ज्यादा बड़ा पार्क नहीं है छोटा है बड़ अच्छा है जो गाड़ी आती हुए देख रही है यह लिला बाउन की तरब से आ रही है और यह रेड लाइट है इस रेड लाइट से लेप्ट साइड में जो रास्ता जाती है नावा रोड की तरफ जाती है और राइट साइड की जो रास्ता है वो लिला बाउन की तरफ जाता है जैस्ट एक और पर यह पार्क है नहीं एक्टिवीटिति पर लगा हुआ है मसी यह करंचेज लगाने के लिए एक्सरसाइज के लिए मसी लगा हुई है यह दिए ट्विस्टर डबल ट्विस्टर लगा हुआ है और यह शोल्डर प्रेस तो देखिए पांटी एक्सरसाइज यहां पर कर ली है तो आप भी आप पर सुबह सुबह या साम में जब आएंगे आप अपने यहां पर एक्सरसाइज कर सकते हैं साथ में यहां पर सिटिंग के लिए न्यू बेंचेज रखी हुई है इस तो वापस फिर जाता है पार्क गेट की तरफ तो बस ज्यादा बड़ा नहीं इतना ही पड़ा पार्क है यह आप एक से दो गंटे ज्यादा ज्यादा बच्छों के साथ आएंगे तो एक से दो गंटे कि मिलवाते है यहां और यू यहां अंकल और अंती एक्सराइज करई तो चलिए आपको इंसे मिलवाते है कर देख सकते हैं अंकल यहां पर aquell कर रहे एंद क्या अंकल आपडैली आते हैं ना क्वानिंग में नहीं आते हैं शुदिय। तो के इस पार्क में कब से आ रहे हैं है मैं शे महिने से इस पार्क में आ Thunder score मैं लिए eight लीए एक्वारते हैं और छे महीने से आ रहे हैं अपने आपको फीट रखने के लिए तो काफी अच्छा पार्क है छोटा है बट ठीक है ज्यादा इकुपमेंट नहीं है बट छोटा है आप आप करके मोर्निंग वाक कर सकते हैं आप देख लिजिए अंकल लगे हुए एक आंटी जी भी है जो यहां पर एक्सरसाइज कर रहे हैं आप देख सकते हैं पैरेंट्स कुछ आये हैं अपने बच्चे को ले करके जो की जूले पर बैठे हुए हैं तो अभी अंकल ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है तो थैंक्यू अंकल जी तो आप देखिए शिए अंकल जी आपका एज क ख्याल रखते हुए एक्सरसाइज अंकल जी करते हैं तो यह मतलब अपने आप में हम जैसे लोगों को तो चाहिए कि हम भी एक्सरसाइज करें हमें तो सुबह में निंदी नहीं खूलती ब्लैंकट से बाहर ही नहीं आ पाते तो आप देख सकते हैं अंकल और आंटी अभी आंटी भी एक्सरसाइज कर रहे हैं यहां पे जो भी एक्यूपमेंट है और दोनों अपने आपको मुतलब अंकल एंटी दोनों मुतलब अपने आपको फीट रखने के लिए सुबह, शाम, मौर्णिंग, माग करते हैं और साम में अभी तो अंकल ने बताया कि सुबह से सुब रखने के लिए जो वाग करते हैं और हम सुबह सुबह उठ भी नहीं पाते क्योंकि हमें ज्यादा ठंडी लगती है तो ठैंक्यू अंकल आपसे बहुत अच्छा लगा बात करके इस पार्क में यदि आप आ रहे हैं तो यहां पर पार्किंग की बेवस्ता है फ्री पार्किंग है तो आपको टेंसल लेने की ज़रूत नहीं है आप अपना वेहिकल हराम से पार्क कर सकते हैं और पार्क में जा सकते हैं कर सकते हैं